नमस्कार, आप सभी का स्वागत है study with J R YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन की हिंदी व्याकरण एवं रचना प्रबोध की किताब पढ़ेंगे। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब है ये और इस किताब का आज हम अध्याय-3 पढ़ेंगे जिसका नाम है शब्द विचार। इससे पहले हम हिंदी व्याकरण की जो किताब है कक्षा-9 से 12 के लिए, एक्चुअल में ये कक्षा-9 से लेके 12 तक के विद्यार्थियों की एक ही किताब चलती है और इस किताब का, हिंदी व्याकरण की जो किताब है, इसके हम 2 अध्याय पढ़ चुके हैं। यदि आपने वीडियो नहीं देखा है तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख लीजिएगा। आज हम पढ़ेंगे अध्याय-3 शब्द विचार, ठीक है। और यदि आप REET की तैयारी कर रहे हैं तो काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक होने वाला है आज का आपके लिए, क्योंकि इसमें तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी शब्दों को आज हम पढ़ेंगे और एग्जाम में सीधे-सीधे प्रश्न बन जाता है कौन सा शब्द विदेशी है, कौन सा शब्द देशज है, तत्सम है, इस प्रकार से क्वेश्चन सीधे-सीधे बनते हैं। यदि आपने याद कर ली तो आपका 1 मार्क्स पक्का है इसमें से। तो देखिए, प्रत्येक भाषा की अपनी ध्वनि व्यवस्था, शब्द रचना, वाक्य का निश्चित संरचनात्मक ढांचा तथा एक सुनिश्चित अर्थ प्रणाली होती है। तो देखिए, जितनी भी भाषाएं होती हैं, प्रत्येक भाषा का, चाहे वो हिंदी हो, अंग्रेजी हो, बंगाली हो, कोई सी भाषा हो, तो प्रत्येक भाषा की अपनी ध्वनि व्यवस्था होती है। ध्वनि व्यवस्था कैसे? जैसे कि हमने ये लिखा ए, अब हम इसको पढ़ेंगे ए, है ना। जहाँ कहीं भी आपको इस तरीके से लिखा दिख जाएगा तो आप पढ़ेंगे ए। इसकी ध्वनि व्यवस्था की गई है कि इंग्लिश भाषा में ऐसा इस प्रकार से लिखा हुआ जो वर्ण है उसको हम पढ़ा पढ़ेंगे ए। इसी प्रकार से देखिए, जैसे कि यहाँ लिखा है क। अब हिंदी भाषा में क्या व्यवस्था है, इसको हम क्या पढ़ेंगे क। तो ध्वनि व्यवस्था होती है, है ना, प्रत्येक वर्ण शब्द के लिए। और शब्द रचना, वाक्य का निश्चित संरचनात्मक ढांचा तथा एक सुनिश्चित अर्थ प्रणाली होती है। देखिए, प्रत्येक भाषा की अपनी ध्वनि व्यवस्था हो गई, शब्द रचना होती है, है ना। जैसे कि कोई भी शब्द आपने लिखा है ना, जैसे मैंने ये लिखा श, ठीक है, इसके बाद ब और ये द, शब्द, शब्द लिखा है ना, तो ये क्या है, शब्द रचना है, प्रॉपर शब्द में लिखा हुआ है। ऐसा नहीं कि कुछ भी आ, मतलब बिना अर्थ का कोई भी शब्द हो और वो हो गया, नहीं, शब्द रचना होती है प्रॉपर, वाक्य का निश्चित संरचनात्मक ढांचा होता है, है ना। जैसे कि हमने पढ़ा एक या एक से अधिक वर्णों से बने सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं, ये वाक्य हमने पढ़ा, ठीक है। अगर ये वाक्य आगे पीछे लिखा हुआ रहता तो क्या हम पढ़ पाते क्या और समझ पाते? नहीं समझ पाते। तो एक निश्चित संरचनात्मक ढांचा होता है और एक सुनिश्चित अर्थ प्रणाली होती है, मतलब उसे सुनिश्चित अर्थ उसका समझ में आता है हमें। तो ये प्रत्येक भाषा की होती है, है ना। भाषा की सबसे छोटी और सार्थक इकाई शब्द है। तो ये आप याद रखेंगे, इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि भाषा की सबसे छोटी और सार्थक इकाई क्या है, शब्द है। एग्जाम में सीधे सीधे क्वेश्चन बन सकता है कि भाषा की सबसे छोटी और सार्थक इकाई कौन सी होती है, तो वो होती है शब्द, ठीक है।
ध्वनि समूहों की ऐसी रचना जिसका कोई अर्थ निकलता हो उसे शब्द कहते हैं। ध्वनि समूहों की ऐसी रचना जिसका कोई अर्थ निकलता है उसे क्या कहा जाता है? शब्द कहते हैं, है ना। अर्थ भी निकलना चाहिए, ऐसे नहीं कि कुछ भी लिखा हुआ है और हमने उसको कह दिया वो शब्द है। जैसे तड़कस, तड़कस, कुछ भी शब्द, मतलब अजीबोगरीब शब्द लिख दिया। जैसे अचकन होता है, चार अक्षर का शब्द देखिए, जैसे अचकन, है ना। अब हमने यहाँ पर लिख दिया कन अच, अब ये कोई शब्द बना क्या? नहीं बना, है ना। तो उसका अर्थ भी होना चाहिए, अर्थपूर्ण शब्द वो होना चाहिए, ठीक है। तो अर्थ भी निकलना चाहिए, उसे कहते हैं शब्द। परिभाषा में देखिए, एक या एक से अधिक वर्णों से बने सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं। एक या एक से अधिक वर्णों से बने सार्थक ध्वनि समूह को, मतलब एक से अधिक वर्ण उसमें होंगे और सार्थक होने चाहिए, ऐसा नहीं कि कुछ भी ले लिए और वो शब्द बन गया, नहीं, सार्थक होने चाहिए और उन ध्वनि समूह को क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं, ठीक है। शब्द के भेद की बात करें तो देखिए, हिंदी भाषा जहाँ अपनी जननी संस्कृत भाषा के समृद्ध शब्द भंडार से प्राप्त परंपरागत विकास के मार्ग पर बढ़ी, वहीं इसने अनेक भाषाओं के संपर्क से प्राप्त शब्दों से भी अपने शब्द भंडार में वृद्धि की है। साथ ही नए भावों, विचारों, व्यापारों की अभिव्यक्ति के लिए आवश्यकता अनुसार नए शब्दों की रचना भी पूरी उदारता एवं तत्परता से की गई है। इस प्रकार हिंदी की शब्द संपदा न केवल विपुल है बल्कि विविधतापूर्ण भी हो गई है, ठीक है। देखिए, शब्द की उत्पत्ति, रचना, प्रयोग, अर्थ के आधार पर शब्द के भेद किए गए हैं, जिनका विस्तृत विवरण इस प्रकार है। देखिए, शब्द की उत्पत्ति और रचना, प्रयोग और अर्थ के आधार पर शब्द के भेद किए गए हैं। पहला है उत्पत्ति के आधार पर, ठीक है। पहला है उत्पत्ति के आधार पर। हिंदी भाषा में संस्कृत, विदेशी भाषाओं, बोलियों, स्थानीय संपर्क भाषा के आधार पर आधार पर निर्मित शब्द शामिल है। अतः उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर हिंदी भाषा के शब्द को निम्नांकित उपभेदों में बांटा गया है। देखिए, पहला है तत्सम, जो कि हमें पढ़ना भी है, हमारे रिट में सिलेबस में दे रखा है तत्सम। तो तत्सम देखिए किससे मिलकर बना है? तत् प्लस सम, तत्योग सम से मिलकर क्या बना? तत्सम, यानी कि इसका अर्थ होता है उसके समान, तत्सम उसके समान, अर्थात किसी भाषा में प्रयुक्त उसकी मूल भाषा के शब्दों को तत्सम कहते हैं। अर्थात किसी भाषा में प्रयुक्त उसकी जो मूल भाषा है उन शब्दों को क्या कहा जाता है? तत्सम कहा जाता है। हिंदी की मूल भाषा संस्कृत है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। हिंदी की मूल भाषा कौन सी है? संस्कृत है। अतः संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त होते हैं उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। देखिए तत्सम शब्द किसे कहते हैं? संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त होते हैं, मतलब एज it is ही लिए जाते हैं, वो संस्कृत के होते हैं, संस्कृत के शब्द होते हैं और हिंदी में ज्यों के त्यों ही ले लिए जाते हैं, मतलब एज it is वो के वही शब्द ले लिए जाते हैं, उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे अट्टालिका, उष्ट्र, कर्ण, चंद्र, अग्नि, आम्र, गधर, गधव है ना, क्षेत्र आदि। इसके बाद देखिए एक होता है तद्भव शब्द। अब तद्भव शब्द क्या होते हैं? संस्कृत भाषा के वे शब्द जिनका हिंदी में रूप परिवर्तित कर उच्चारण की सुविधा अनुसार प्रयुक्त किया जाने लगा, उन्हें तद्भव शब्द कहते हैं। तो देखिए संस्कृत भाषा के वे शब्द जिनका हिंदी में रूप परिवर्तित कर दिया गया, क्या किया गया? इनका रूप परिवर्तित कर दिया गया और उच्चारण की सुविधा अनुसार प्रयुक्त किए जाने लग गए हैं, उन्हें तद्भव शब्द कहते हैं। जैसे अटारी, ऊँट, कान, चांद, आग, आम, गधा, खेत आदि। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे सीधे सीधे दे रखे हैं तत्सम तद्भव शब्दों की सूची। तो इनको तो आपको सिर्फ याद ही कर सकते हैं आप, क्योंकि एग्जाम में सीधे सीधे प्रश्न बन जाता है कौन सा तत्सम शब्द है, कौन सा तत्सम शब्द नहीं है, इस प्रकार से क्वेश्चन बन जाते हैं एग्जाम में। तो देखिए यहाँ पर दिए गए हैं शब्द तत्सम। तत्सम में देखिए जैसे अकार्य, अकार्य और तद्भव में क्या कहा जाता है? अकाज। तो इसमें आपको सीधे सीधे शब्द पहचानने ही होंगे कि अकार्य लिखा है तो ये तत्सम शब्द है और अकाज लिखा है तो ये तद्भव है। ठीक है, इसके बाद देखिए अगम्य, अगम्य तत्सम है, इसके बाद अगम, अगम है तद्भव। आश्चर्य, आश्चर्य तत्सम और अचरज तद्भव है। ठीक है, अक्षत, अक्षत है तत्सम और अच्छत है तद्भव। इसके बाद देखिए अटालिका, अटालिका हो गया तत्सम और अटारी हो गया तद्भव। ठीक है, इसके बाद देखिए अज्ञानी, अज्ञानी शब्द तत्सम है और अनजाना तद्भव। अंधकार तत्सम, अंधेरा तद्भव। अमावस्या, अमावस्या बोलते हैं ना, अमावस्या तत्सम है। इसके बाद देखिए अमावस, तो ये भी बोला जाता है अमावस, तो ये तद्भव है। अक्षर, तो ये तत्सम है। आखर तद्भव। अमूल्य, ये हो गया तत्सम और, और तद्भव, तद्भव हो गया अमोल। ठीक है, अमूल्य तो हो गया तत्सम और अमोल तद्भव। इसके बाद देखिए और भी हैं, बहुत सारे हैं और इसको हम पार्ट में डिवाइड करके पढ़ेंगे, है ना। इसका दूसरा भाग भी आएगा, उसमें और भी शब्द हम पढ़ेंगे। तो देखिए इसमें तत्सम है आम्रचूर्ण, शब्द सुना है आपने आम्रचूर्ण, तो ये होता है तत्सम और तद्भव होता है अमचूर। तो ये आप याद कर लीजिए क्योंकि सीधे सीधे ही उठ के आ जाएंगे। आपको क्या दिया जाता है, गद्यांश दिया जाता है, तो गद्यांश में से पूछा जाता है कि इसमें से तत्सम शब्द कौन सा है, तद्भव कौन सा है, देशी कौन सा है, तो इस प्रकार से क्वेश्चन बन जाते हैं। इसके बाद देखिए तत्सम अंगुष्ठ, अंगुष्ठ शब्द तत्सम है और तद्भव अंगूठा, ठीक है। अष्टादश, अष्टादश तत्सम, अठारह तद्भव। अर्ध तत्सम, आधा तद्भव। अश्रु तत्सम, आंसू तद्भव। और अग्नि तत्सम, आग तद्भव। तत्सम हो गया अन्न और अनाज हो गया तद्भव। इसके बाद देखिए अमृत, अमृत हो गया तत्सम और तद्भव हो गया अमीय। इसके बाद देखिए आम्र, आम्र हो गया तत्सम और आम हो गया तद्भव। अर्पण, अर्पण हो गया तत्सम, अर्पण हो गया तद्भव, ठीक है। इसमें देखिए ये र रेफ की मात्रा ऊपर आई है और यहाँ पर पूरा र दिया गया है, ठीक है। इसके बाद देखिए आखेट, आखेट हो गया तत्सम, अहेर हो गया तद्भव। अगणित तत्सम, अनगणित, अनगिनत, अगणित हो गया ये तो, और अनगिनत हो गया तद्भव। आश्विन तत्सम, आसोज तद्भव। आलस्य तत्सम, आलस तद्भव। आशीष तत्सम, असीस तद्भव। आश्रय तत्सम, आसरा तद्भव। उज्ज्वल तत्सम और उज्जला, उजला हो गया तद्भव। उच्च तत्सम, ऊंचा तद्भव। उष्ट्र, उष्ट्र हो गया तत्सम और ऊंट हो गया तद्भव, ठीक है। फिर इसके बाद एकत्र तत्सम, इकट्ठा तद्भव। कटु तत्सम, कड़वा तद्भव। इक्षु, इक्षु में देखिए ये हो गया तत्सम और ईख हो गया तद्भव, ठीक है। इसके बाद देखिए उलुक, उलुक हो गया तत्सम, उल्लू हो गया तद्भव। एला, एला हो गया तत्सम और इलायची हो गया तद्भव। अंचल तत्सम, आंचल तद्भव। इसके बाद देखिए कटु, कटु हो गया तत्सम, कड़वा तद्भव। और कपाट हो गया तत्सम, किवाड़ हो गया तद्भव। कंटक तत्सम और कांटा हो गया तद्भव। काष्ठ, काष्ठ हो गया तत्सम और काठ हो गया तद्भव। काक तत्सम, कौवा या कौवा बोल सकते हैं, तो ये हो गया तद्भव, ठीक है। कौवा जो कौवा होता है <clears throat> इसको तत्सम में काक ही बोला जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट है किरण, किरण हो गया तत्सम, किरण हो गया तद्भव। तो देखिए दोनों ही सही हैं, एक को लिखा जाता है किरण और एक तरह से किरण, है ना, न नहीं लगता, न लग जाता है, तो दोनों ही सही हैं। एक बस इतना सा फर्क है कि ये तो होता है तत्सम और ये होता है तद्भव, ठीक है। फिर कुकुर, कुकुर होता है तत्सम और कुकुर को क्या बोला जाता है, कुत्ता, कुत्ता शब्द है तद्भव, ठीक है। इसके बाद कुपुत्र, कुपुत्र हो गया तत्सम और कपूत हो गया तद्भव, है ना।
कोण हो गया तत्सम, कोना हो गया तद्भव। कृषक तत्सम और किसान हो गया तद्भव, किसान को ही बोला जाता है कृषक, ठीक है। इसके बाद देखिए और भी हैं, बहुत सारे इसमें दिए हुए हैं, आपको इनको याद ही करना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है इसका। तत्सम देखिए गधर्व है ना, गर्दभ हो गया तत्सम और गधा तद्भव, गधा को ही बोला जाता है गर्दभ। कर्म तत्सम, काम तद्भव। कदली तत्सम, केला तद्भव। कर्पूर तत्सम, कपूर तद्भव। कपोत तत्सम, कबूतर तद्भव, है ना। इसके बाद देखिए कार्य तत्सम, काज तद्भव। कार्तिक तत्सम, कार्तिक तद्भव। कास तत्सम, खांसी तद्भव, ठीक है। कुंभकार तत्सम, कुम्हार तद्भव। कुष्ठ तत्सम, कोढ़ तद्भव। कोकिल तत्सम, कोयल तद्भव, ठीक है। कोयल को ही बोला जाता है कोकिल, ठीक है। इसके बाद देखिए कृष्ण तत्सम, किसन या कान्ह बोलते हैं तद्भव को, ठीक है। ये शब्द हो गया तद्भव। इसके बाद देखिए कंकण, ये हो गया तत्सम, कंगन हो गया तद्भव। कच्छप तत्सम, कछुआ तद्भव। क्लेश तत्सम, कलेश तद्भव, ठीक है। कज्जल तत्सम और काजल हो गया तद्भव। कर्ण तत्सम, कान तद्भव, ठीक है। कान को ही बोला जाता है कर्ण, ठीक है। इसके बाद कर्तरी तत्सम, कैंची तद्भव। गर्त तत्सम और गड्ढा तद्भव। स्तंभ तत्सम, खंबा तद्भव, ठीक है। इसके बाद देखिए क्षत्रिय तत्सम और खत्री तद्भव। खटवा तत्सम, खाट तद्भव। क्षीर तत्सम, खीर तद्भव। क्षेत्र तत्सम और खेत हो गया तद्भव। ग्रंथि तत्सम, गांठ तद्भव। गायक तत्सम और गवैया तद्भव, ठीक है। आपने सुना है, बोलते हैं अरे ये तो गवैया है या गायक है, है ना। तो गायक हो गया तत्सम शब्द और गवैया जो है वो हो गया तद्भव। फिर ग्रामीण, ग्रामीण हो गया तत्सम, गंवार तद्भव। गोस्वामी तत्सम, गुसाई तद्भव। ये हो गया गृह तत्सम, घर तद्भव। इसके बाद देखिए गौमय तत्सम, गोबर तद्भव। गौर तत्सम, गोरा तद्भव। गौ तत्सम, गाय तद्भव। गुहा तत्सम और गुफा तद्भव, ठीक है। आपने सुना ना गुहा कहीं पर नाम आता है, जो आप पढ़ते होंगे एसएसटी तो गुहा नाम आता है, तो गुहा का अर्थ होता है गुफा, ठीक है। तो गुहा जो है वो तत्सम शब्द है और गुफा तद्भव है, ठीक है। इसके बाद देखिए ग्राम तत्सम है, गांव तद्भव है, गंभीर तत्सम है, गहरा तद्भव है, ठीक है। गोपालक तत्सम है और ग्वाला तद्भव है, ठीक है। तो आज हम इतने ही तत्सम और तद्भव शब्द देखेंगे, और भी हैं, बहुत सारे हैं, इनको हम नेक्स्ट जो भाग आएगा उसमें पढ़ेंगे। और आप इनको याद करिए क्योंकि एग्ज़ाम में सीधे सीधे क्वेश्चन बनता है। और इनमें से मोस्टली क्या है, इनका अर्थ ही है। जैसे अब आपने देखा गधा, अब गधा का ये अर्थ ही एक तरह से इसको क्या बोल सकते हैं, गर्दभ भी बोल सकते हैं, मतलब इसका अर्थ यही होता है गधा। काम बोला आपने, काम को आप कर्म भी बोल सकते हैं, है ना। तो थोड़ा सा जो डिफ़िकल्टीज़ वो लगेंगी क्योंकि वो संस्कृत के हैं, ये तत्सम वाले जो शब्द हैं ये संस्कृत के हैं, इसलिए आपको थोड़े डिफ़िकल्ट लग रहे होंगे, लेकिन आप याद करेंगे तो हो जाएंगे आपको याद ईजीली ये। और जो नेक्स्ट वीडियो आएगा इसमें हम और भी तत्सम तद्भव शब्दों को देखेंगे। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, इसके साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।